हाय एवरीवन, तो आज मैं बनाने वाली हूँ बासी रोटी का ऐसा नाश्ता कि यकीन मानिए आज से पहले तो आपने कभी नहीं बनाया होगा। और एक बार ज़रूर सोचेंगे कि ये प्रोसेस हमें पहले क्यों नहीं पता थी, और फिर अगर रोटियाँ बचेंगी या आप जानबूझ के बचा के ना एक बार तो ये नाश्ता ज़रूर ट्राई करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की मज़ेदार डिश की ये प्रोसेस। तो इसके लिए मैंने यहाँ ये रात की बची हुई रोटियाँ ली हैं। कई बार ऐसा होता है ना कि हम लोग बाहर से खाते हैं या घर पे कुछ और बन जाता है तो बहुत सारी रोटियाँ बच जाती हैं। तो इस तरह से आप ये सिंपल तरीके से इतनी मज़ेदार डिश बना के आप किसी के सामने भी सर्व कर सकते हैं और सर्व करने के बाद ना उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि आपने ये बनाया कैसे और किस चीज़ की है। तो इस तरह से रोटियों को ना कैंची से एकदम पतला पतला सा कट कर लेना है। ये देखिए, तो पता ही नहीं चलेगा, कट करके ही जब आप रखेंगे ना तो कोई समझ नहीं पाएगा कि आपने ये क्या कट करके रखा और कैसे ये बनाया है। तो इस तरह से बिल्कुल पतले पतले से इसको कट कर लेना है। वैसे तो इस तरह से बहुत सारी डिशेस बनती हैं, बट आज मैं आपको ये डिश बता रही हूँ और इसके आगे ना और भी एक दो डिशें इसी की लेके आऊँगी, जिससे अगर आपके यहाँ बासी रोटी बच जाएंगी ना तो आप कभी फेंकेंगे नहीं। तो इस तरह से कट करने के बाद ना यहाँ एक दो रोटी बचा लेना है और बचाने के बाद इनको बिल्कुल महीन पीस लेना है मिक्सर ग्राइंडर में, या बिल्कुल महीन तोड़ लीजिए हाथ से। और ये जो कटी हुई रोटियां हैं ना, इसमें हम चावल का आटा ऐड करेंगे या कॉर्नफ्लावर भी ऐड कर सकते हैं, और दोनों नहीं है ना तो आप गेहूं का आटा ही ऐड कर दीजिएगा। यहाँ हम तिल ऐड करेंगे, सफ़ेद तिल, और नमक स्वाद अनुसार ऐड करके बस इसको मिक्स करके ना साइड से रख देना है। पहले एक प्रोसेस और कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक बड़ा सा बोल लिया हुआ है और इसी में जो हमने रोटी पीस के रखी थी ना उसको इसमें ऐड कर देना है। साथ ही बॉईल की हुई आलू लेना है। आलू को ना बिल्कुल महीन मैश कर लीजिए या कद्दूकस कर लीजिए, मैंने तो यहाँ कद्दूकस कर लिया है। यहीं बारीक कटी हुई प्याज ऐड करेंगे और साथ में ना बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे, हरी धनिया ऐड कर सकते हैं। और अब ना इसमें कुछ मसाले ऐड करते हैं। तो पहले नमक स्वाद अनुसार ऐड कर देना है। अब यही ना लाल मिर्च पाउडर, चुटकी भर हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, चाट। तो मैंने यहाँ थोड़ा सा धनिया पाउडर, चाट मसाला, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर सारी चीज़ें ऐड कर दी हैं। यहीं थोड़ा सा लेमन जूस ऐड कर देना है, तो आधा लेमन जूस ऐड कर दीजिएगा। और अब ना इसको मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद ना पहले हाथ को अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा और हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिएगा, जिससे कि ये जो मसाला है ना वो हाथ में चिपकेगा नहीं। तो इस तरह से अब मैं थोड़ा सा ये मसाला लेती हूँ और आप इसे कोई भी शेप दे सकते हैं जो भी आपको सर्व करने में अच्छा लगे। तो इस तरह से मैंने ये अंडाकार इसको शेप दे दिया है। ये देखिए, इसी तरह से ये बना के रख लेना है। इसको बनाना भी बहुत ईजी है और वैसे भी हम इस तरह की बहुत सारी डिशेस बनाते हैं। अगर रोटी से बनाएंगे ना तो कुछ यूनिक भी हो जाएगा और आपकी जो बची हुई रोटियां हैं ना उनको फेंकना भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि अनाज उगाने में इतनी मेहनत लगती है और हम लोग उसे मतलब कई घर ऐसे होते हैं ना कई जगह की सुबह की रोटियां शाम को नहीं खाते हैं। तो अगर इस ऐसा नाश्ता बन जाए ना तो सब मतलब मांग मांग के खाएंगे और रोटियां भी ख़त्म हो जाती हैं। तो अब इस तरह से बनाने के बाद ना यही एक कटोरी में मैं चावल का आटा लेती हूँ एक चम्मच, और थोड़ा सा नमक डाल के पानी डाल के ना एकदम पतला सा घोल बना लेना है। तो अगर चावल का आटा नहीं है ना तो आप कॉर्नफ्लोर या गेहूं के आटा से भी बना सकते हैं।
बस इस तरह से ये रोल को डिप करना है और डिप करने के बाद ना रोटी में इस तरह से डाल के और हाथ से इसको रोल कर लेना है। कभी बाई चांस अगर ये मतलब चिपकता नहीं है ना तो आप इसमें थोड़ा सा पानी की नच लीजिएगा। वैसे भी चावल का आटा या कॉर्नफ्लोर वगैरह पड़ा रहता है ना तो उससे चिपक जाता है। तो इस तरह से हल्के हाथ से प्रेस करके और ये मैंने बना के रेडी कर लिया। ये देखिए, इसी तरह से हमें सारे बना लेने हैं, जितना भी बनाना हो आपको। तो ये देखिए, एक और बना के आपको दिखा देती हूँ और बहुत ईजिली ये चिपक जाता है। तो इसी में तिल भी पड़ा होता है, साथ ही ये चावल का आटा भी। तो इससे बहुत मतलब तिल डालने से ना बहुत क्रंची भी हो जाता है और ये बिल्कुल आसानी से इस तरह से चिपक जाता है। तो ये देखिए, देखने में कितना अच्छा लग रहा है। जब यही फ्राई हो जाएगा ना तो इतना क्रंची होता है कि आप यकीन नहीं करोगे कि इतनी छोटी सी प्रोसेस से इतना टेस्टी नाश्ता आपने बनाया है। तेल गर्म करके और गैस के फ्लेम को ना लो करके बस धीमी धीमी आंच में इनको फ्राई कर लेना है गोल्डन ब्राउन होने तक। तो इस तरह से एक बार जितना कढ़ाई में आ जाएगा ना उतने इसमें डाल के और बस धीमी धीमी आंच में इसको फ्राई कर लेना है। धीमी आंच में फ्राई करने से इसका एक अच्छा सा गोल्डन कलर भी आएगा और ये बिल्कुल क्रंची भी हो जाएगा, अंदर तक पक जाता है। तो इस तरह से इसको उलट पलट के ना चारों तरफ से अच्छे से पका लेना है। ये देखिए, तो इतनी मतलब इतने कम टाइम में इतना टेस्टी नाश्ता बन जाता है। और आप ना इस तरह से बची हुई रोटी, बचे हुए चावल, बची हुई दाल और सब्जी की भी इस तरह से प्रोसेस आप देख सकते हो मेरे वीडियो में। तो ये देखिए, इस तरह से जैसे इसका कलर हो जाता है ना और ये देखने में कितना प्यारा लग रहा है, फ्राई भी हो गए हैं। तो इस तरह से जब आप किसी के सामने सर्व करोगे ना तो पता भी नहीं चलेगा कि आपने किस तरह से किस चीज़ से बनाया है और बस खाने के बाद ना सिर्फ तारीफ़ ही करने वाले हैं। तो इसी तरह से जो बचे हुए हैं मैं उनको भी फ्राई कर लेती हूँ और इनको ना गर्मा गर्म सॉस के साथ, चटनी के साथ सर्व करेंगे। तो ये देखिए, ये बहुत ही कुरकुरा नाश्ता है और देखने में इतना प्यारा दिख रहा है ना कि इसके आगे कचौड़ी, समोसा सारी चीज़ें भूल जाएंगे। तो मैं आपको इसको दिखाती भी हूँ और ये बहुत मतलब क्रंची है, बिल्कुल कुरकुरा कुरकुरा सा है। रोटियाँ भी इतनी मतलब अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है और ऊपर से बिल्कुल कुरकुरा सा है। यहीं मैं मिर्च और नींबू वगैरह भी रख देती हूँ और अब आपको तोड़ के दिखाती हूँ, तभी आप यकीन करोगे। और ये देखो, तो अब हम चलते हैं इसको टेस्ट करने और एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और प्रोसेस कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम फिर मिलते हैं इसी तरह एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching friends video.